हाई फ्रेंड्स वेल्कम बेक चु आर सेवर किचन तो आज मैं आपके लेकर आई हूं कापकेक जो की मैंने दो मिनिट में बनाया है माइक्रोवर्ब में और यह किट्स का तो आल टाइम फेविरिट होता है सारे बच्चों का तो क्यों आम इसे घर में बनाया वह भी बहुत ई अगर आपास शूकर पॉडर नहीं तो आप इसे मिक्सी में ग्राइंड कर सकते हैं से भी आपको शूकर पॉडर रेडी हो जाता है और साथ में हम एट करेंगे अपना ओर्यो बिस्किट पादर यह जो ऑलियो बिस्कित पॉडर आता है मैंने इसको क्रीम साइट में लिकाल क जो मारे बिस्कित होते हैं उनको मैंने ग्राइंड करके पॉडर बना लिया तो वह मैं इसमें एट करेंगे 6 टेबल स्पून अबस्ता पूरा बिस्कित हा पैकिक मैंने एक ग्राइंड कर दिया उससे आपका एक मग कब बन जाएगा बड़े वाला तो उसे हम अच्छी तरह से दिन और मिक्स करेंगे अच्छी तरह से हमसार भाइंगे मिल्क दिन को वियुऌ करूंश वह उसख़ा चायर बाइल और पैकेट मिल्क वाप्शनल है अज अगे नम इसको मिक्स करेंगे अच्छी तरह से ताकि एक क्रीमि टेक्ट्टिर आजया हमारा इसका जो बैटर होगा वो ज्यादा थिक ना हो ज्यादा लाइट नॉइच इसके कोशिश करना इंतम नॉर्मल हो यह देखिए कुछ इस तरह से आपका बैटर रेडी होना चाहिए साथ हम इसमें डालेंगे बेकिंग पॉडर वन फोट टी स्पून और थोड़ा सा मिल्क उपर से एड करेंगे जिससे हमारा कप केक हो अच्छा सा फर्मेट हो अच्छा सा स्पॉंज इसका आयव बन कर यह देखिए इसे हम दुवारा मिक्स करेंगे और अभी हम मिक्से से कंट अब अब कुछ इस तरह से हमारा बैटर बल्कुल ही डाइड हो गया कितना शाइनी लग रहा है अब उसमें एड करेंगे हम चॉकले आप कोई भी चॉकले इसमें एक कर सकते हैं डेरी मिल्क तो यह हम चॉकले पीसे में डालेंगे इस सरह से दो पीसे मिसमें ताल के इसे ऊपर से हम अच्छी तरह से कवर कर देंगे अपि जब हमारा केक बेक हो तो वह चॉकले बंड ना हो उसका मिल्टिट फ्लीवर आये तो यह देती है हमारे केक कप के एज़े से क्लीन कर लेंगे हमारा केक का बैटर रेडी है चलिए इसे बेक करते हैं हम इसे ओली दो मिनिट तक बेक करेंगे वह भी नॉम्मल मोड पर कोई विसके में मोड लगाने की ज़रुत नहीं है ओली फो टू मिनिट नॉर्मल मोड तो आफ्टर टू मिनिट के वाद देखते हैं हमारा केक तो बेक हो गया है तो हमारा मक केक बनके रेडी हो चुका है यह देख सकते आप बहुत ही जादा स्पॉंजी बनाया और स्वाफ्ट बनाया है चलिए इसे हम तोड़ा सा डेकॉरेट कर लेते हैं तो इसमें तोड़ा इसे कुछ अच्छा लगता है बच्चे अट्रैक्ट होते हैं और जल्दी अपना फिनीश करते हैं यह देखिया है तो कुछ इस तरह से हमारा मक कब बनके रेडी हो चुका है तो इंज्वाइ करें इस रेनी सीजन में कॉपकेड जो कि बहुत ही एजी और 2 मिनिट में हम माईक्रो में बना सकते हैं इसी तरह सीम प्रोसेस्षण कड़ाई में मना सकते हैं बट कड़ाई में हम इसे बनाने के लिए कम से कम भी 15 मिनिट लगें तो I hope कि आपको मेरी वीड friends bye bye take care